Hey guys, welcome और welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? सो गाइस, आज का वीडियो होने वाला है एक काफ़ी रिक्वेस्टेड प्रोडक्ट के बारे में। जैसे कि आप टाइटल से जान ही गए होंगे, ज़्यादा सस्पेंस क्रिएट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। सो गाइस, ये है हमारा lotus का Lotus Organics plus 100% certified organic active के साथ white peony precious brightening toning essence है गाइस। ये brighten and hydrate skin, preservative and artificial fragrance free है। सो गाइस, ये lotus का एसेंस है जो कि एसेंस इस समय ट्रेंड में है और हर ब्रांड अपना एसेंस लॉन्च कर रही है। आज हम बात करेंगे डिटेल में इस प्रोडक्ट के बारे में, इसको यूज़ करके मैं दिखाऊंगी और शो करूंगी कि कैसे ये वर्क करता है। ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे वीडियो में। सो बिना स्किप किए हुए वीडियो देखना, कोई पॉइंट मिस मत करना और वीडियो पसंद आ जाए, हेल्पफुल लगे तो लाइक ज़रूर करना और शेयर करना। ऐसे ही नॉन sponsored वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सो गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो वेरिएंट है Lotus ऑर्गेनिक्स, इसके सारे प्रोडक्ट आते हैं पिंक कलर की कार्ड पिंक कलर की पैकेजिंग में और ये है कार्डबोर्ड बॉक्स। बॉक्स में देखने को मिलती है प्रोडक्ट की पूरी डिटेल बहुत ही अच्छे से और अंदर जो बॉटल मिलती है ये बहुत ही अट्रैक्टिव है, आप देख सकते हो। ये एक ग्लास जा बॉटल है, बहुत ही क्यूट है और बहुत ही अट्रैक्टिव है और है इस तरीके के आ, स्प्रे पंप के साथ और आप मिस्ट देख सकते हैं, बहुत ही लाइट मिस्ट गाइस। एक फ्लावरी टाइप की है, रोज़ की आ रही है, कुछ अलग अलग फ्लावर्स की जो मिक्सचर टाइप की ये फ्रेगनेंस है, बहुत ही अच्छी फ्रेगनेंस है। और जो फॉर्मूला है वो बहुत ही light weight water based formula है, बहुत ही हल्का वाला, स्किन में जल्दी एब्जॉर्ब होने वाला ये एसेंस है, केयर वाला टाइप का ये प्रोडक्ट है गाइस। इस प्रोडक्ट के इंग्रीडियंट के बारे में, तो इंग्रीडियंट जो है गाइस जैसे मैंशन किया है, जो मुझे बहुत अच्छी बात लगी कि इंग्रीडियंट बताया है, वरना बहुत से ब्रांड्स हैं जो इंग्रीडियंट हाइड कर देते हैं। गाइस, इसमें मिक्स किया गया है aqua for from Himalaya source, vegetable glycerin है, पॉलीसॉर्बेट है, कोको ग्लूकोसाइट है, ग्लिसराइल ओलिटेट है एंड इसमें टोकोफेराइल एसीटेट डाला गया है। सो गाइस, जो इंग्रीडियंट हैं वो ज़्यादातर जो हैं हर्बल हैं, कुछ एक दो केमिकल हैं, बाकी इंग्रीडियंट का स्नैप तो स्क्रीन में मिल जाएगा। आप इंग्रीडियंट आराम से पॉज करके चेक करो कि ऐसा तो नहीं किसी इंग्रेडिएंट से आप एलर्जिक हो, तो वो सब आप इंग्रेडिएंट लिस्ट में चेक कर सकते हैं। सो गाइस, अब मैं आती हूँ इसके क्लेम के बारे में कि क्लेम क्या करता है। तो गाइस, ये कहता है, कहता है कि ये आता है वाइट पियोनी के साथ, जो कि फेस को देता है ऑर्गेनिक ब्राइट ग्लो। लगाने के बाद स्किन हाइड्रेटेड, रिफ्रेश्ड और ब्राइटन फील होती है ऑल डे, मतलब कि पूरा दिन आपकी स्किन हाइड्रेटेड, ब्राइटन और फ्रेश फील होगी इसको लगाने के बाद। ये लार्ज पोर्स को मिनिमाइज़ करने में मदद करता है और स्किन की डलनेस को कम करता है और ब्राइटन करने में मदद करता है, इल्यूमिनेटिंग ग्लो देता है फेस को। तो बात करूँ इसके प्राइस के बारे में तो ये आता है 50 ml की प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ फोर नाइन्टी फाइव रुपीज़ का मिल जाता है। शेल्फ लाइफ मिलती है थ्री इयर्स की। डिस्काउंट इसको आप three ninety three fifty rupees का पिक कर सकते हो। ज़्यादातर ऐप में सेल चलती है। मैंने इसको नायका से परचेज़ किया था थ्री एटी फाइव रुपीज़ का। अवेलेबल है अमेज़ोन में, नायका में, पर्पल में एंड गाइज ये lotus के काउंटर में भी आराम से मिल जाए। इसको यूज़ करने का तरीका, तो फेस को पहले अच्छे से क्लीन कर लो, गंदे फेस पे नहीं लगना है। फेस को क्लीन कर लिया, सुखा लिया, उसके बाद इसको एक से दो बार स्प्रे कर लिया अपने फेस पे। पैट पैट करके इसको अपनी स्किन में एब्जॉर्ब करा लो, क्योंकि एक एसेंस है और स्किन में एब्जॉर्ब होना ज़रूरी है। उसके बाद चाहो तो मेकअप कर लो या फिर ऐसे रहो एज it is. इस तरीके से इसको यूज़ करना है। गाइस इसका रिजल्ट के बारे में बात करें तो एक नॉर्मल वाटर बेस्ड एसेंस है जो कि स्किन में बहुत ही जल्दी एब्जॉर्ब हो जाती है। फिनिश जो है कोई भी बनावटी वाली नहीं है, ये एसेंस है जो डीप लेयर जाता है स्किन के अंदर और वर्क करता है। और ये गाइस जो मैंने इसको 15 डेज़ 20 डेज़ यूज़ किया, मुझे स्किन जो मेरी थोड़ी सी प्लम टाइप की फील होने लगी, थोड़ा सा मेरा स्किन हाइड्रेट फील होने लगा। एंड इसको लगाने के बाद कहीं से भी स्किन चिपचिप और काली नहीं लगती है। इवन जब आप लगाओगे आपको बहुत रिफ्रेशमेंट फील होगी। जब मैंने इसको यूज़ किया मुझे रिफ्रेशमेंट फील हो रहा था, इस वजह से मैंने ये चीज़ मेंशन करी। एंड जो ये फॉर्मूला है बहुत लाइट वेट लगा, चिपचिप नहीं है। लोगों को मॉइस्चराइज़र नहीं पसंद आता तो वो अगर उनको एक नॉर्मल हाइड्रेशन लेवल चाहिए मिनिमम वाला, तो वो इसको भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये स्किन को हाइड्रेट करता है। लेकिन अगर ड्राई स्किन वाले हैं तो ड्राई स्किन वालों को अलग से मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत पड़ेगी। बाकी गाइज़ ये एक इल्यूमिनेटिंग ग्लो कहता है तो वो मुझे फील नहीं हुआ क्योंकि एज सच एकदम से कोई इल्यूमिनेशन नहीं फेस पे दिखता, लेकिन वो जो एक इन्हेंसमेंट वाला, जो एक ग्लास स्किन वाला एक हल्का सा जो ग्लो होता है वो ट्वेंटी डेज़ बाद आपको हल्का फुल्का मिलेगा, कोई कंप्लीट ग्लास स्किन नहीं बना देता। लेकिन ये एसेंस जो है वो स्किन है, ये बहुत ही मुझे अच्छा लगा क्योंकि ये लाइट वेट फार्मूला है और केमिकल फ्री है। तो मैंने बहुत अदर ब्रांड के देखे हैं वो एसेंस थोड़े केमिकल बेस होते हैं, लेकिन ये जो है ये हर्बल इंग्रेडिएंट से बना है तो इसको ट्राई दे सकते हैं। जिनको एसेंस यूज़ करना पसंद है वो डेफिनेटली इसको ट्राई दे सकते हैं। बाकी ये पोर्स को मिनिमाइज़ कर देता है। मैं मेकअप के बिलो इसको यूज़ करती हूँ तो मेरा मेकअप थोड़ी देर ज़्यादा स्टे करता है क्योंकि पोर्स जब होते हैं वो मिनिमाइज़ हो जाते हैं तो पसीना उतना कम आता है। और मुझे ये चीज़ इसके बारे में बहुत अच्छी लगी और ये रिफ़्रेशमेंट बहुत देता है। तो जब भी आपको थका हुआ सा फील हो रहा है तब भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मल्टी वे में ये यूज़ किया जा सकता है। मुझे ये प्रोडक्ट बहुत पसंद आया, मैं इसको अगेन परचेज़ करूँगी, ज़्यादा भी बचा नहीं है बॉटल में, मैं इसको दोबारा ज़रूर ट्राई दूँगी। सो गाइज़ ये था मेरा ऑनेस्ट रिव्यू Lotus Organics का प्रीशियस ब्राइटनिंग टोनिंग एसेंस के बारे में। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है, पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। कोई क्वेश्चन कोई क्वेरी कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। सो गाइस चलिए मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक रखिए आप अपना, अपने परिवार का ख्याल। Take care.